हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सारे लोगों का आपके अपने चैनल aspirant live पे। तो आज हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं भाई इस सीरीज के बहुत सारे क्वेश्चंस को जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपके पीवाईक्यू सेशन है, मतलब जितने भी एसएससी के एग्जाम्स हुए हैं उन सारे एग्जाम्स में पूछे हुए सवाल है। ठीक है, तो कैसे बनाएंगे ऐसे सवाल को जरा ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा कंसेप्ट सीखते हैं। कंसेप्ट कहने का मतलब है कि आपको अल्फाबेट थोड़ा सा जानना पड़ेगा। ठीक है, तो अल्फाबेट में जानना क्या पड़ेगा ये हम लोग अगर देखेंगे तो दो सेक्शन होता है हमारा अल्फाबेट में। पहला जो हमारा सेक्शन होता है वो आपका पोजीशंस ऑफ अल्फाबेट होता है। ठीक है, जो लगभग सारे लोगों को याद होगा, जो लोग तैयारी कर रहे होंगे, जो लोग डेली चार से पांच घंटा कंटिन्यू पढ़ाई करते होंगे, उनको पोजीशंस ऑफ लेटर अल्फाबेट का सबसे आसान चैप्टर है, वो बिल्कुल ही याद होगा। ठीक है, दूसरा आपका जो होता है वो आपका अपोजिट लेटर होता है। ठीक है, तो अपोजिट लेटर जो होता है उसमें इसका बहुत अहम रोल है ऐसे सारे क्वेश्चंस में। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चंस को बनाने के लिए हम लोग को क्या कैसे अरेंजमेंट करना पड़ेगा ये मैं आपको बताऊंगा। ये मैंने क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट किया है, ये किरण एसएससी बुक का सारा का सारा क्वेश्चन मैं यहाँ पे लाता हूँ डेली रात नौ बजे। चलिए, तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ देखेंगे लिखा है क्या कि निम्नलिखित श्रृंखला में जो प्रश्न दिए गए हैं उसके स्थान पे कौन सा अक्षर आएगा ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे आपका बताना है कि कौन सा अक्षर आने वाला है। ये सारा का सारा दिया गया है आपका लेटर और आपको बताना है पैटर्न, और पैटर्न के हिसाब से आपका पहला वाला जो लेटर है वो आपको निकाल के बताना है। तो यहाँ देखोगे तो सबसे पहले डी आर ई और क्यू दे के रखा है, उसके बाद क्या दे के रखा है यहाँ पे जी यू एच और टी दे के रखा है, उसके बाद जे एक्स के और डब्ल्यू दे के रखा है। अब आपको देखना क्या है कि भैया यहाँ पे जो होने वाला है यहाँ पे क्या होगा। तो यहाँ पहले लेटर का जो रिलेशन होता है वो पहले लेटर से होता है, और यहाँ भी पहले लेटर से होगा, दूसरे का दूसरे से, तीसरे का तीसरे से रिलेशन होता है। ठीक है, तो सबसे पहले वाले का रिलेशन निकालने के लिए देखेंगे कि डी का पोजीशन चार होता है। क्या होता है मेरे भाई? चार होता है यहाँ पे पोजीशन। जी का सात होता है, जे का टेन होता है। तो चार से अगर सात आएंगे तो प्लस तीन करेंगे, सात से दस आएंगे तो प्लस तीन करेंगे। तो वैसे ही यहाँ पे एक होगा, तभी तो यहाँ पे चार आने के लिए हम लोगों को तीन और जोड़ना पड़ेगा, और जैसे ही एक होगा तो एक पे ए आता है। और अगर चारों ऑप्शन को चेक किया जाए, चारों ऑप्शन को अगर चेक किया जाए तो सिर्फ और सिर्फ हमारा चौथा नंबर वाला जो ऑप्शन है वही हमारा सही है, मतलब उसी के ऑप्शन में सबसे पहला लेटर आपका ए दिया गया है। तो हम लोगों को क्वेश्चन बनाने के हिसाब से ऑप्शन पे भी ध्यान देना पड़ेगा कि एलिमिनेट कैसे किया जाए। ठीक है भाई, चलिए तो ऑप्शन नंबर चार हो गया। दूसरा अगर देखेंगे तो ये अठारह होता है, ये इक्कीस होता है, ये चौबीस होता है। तुम खुद कहोगे यहाँ तीन प्लस है गुरुजी, यहाँ तीन प्लस है, यहाँ भी तीन प्लस है, यहाँ भी तीन प्लस है, और ये सत्रह और बीस होता है, यहाँ भी तीन प्लस है, ये तेईस होता है, यहाँ भी आपका तीन प्लस है। ठीक है, तो सब जगह लगभग पैटर्न वहां बराबर है। अब ध्यान से सुनना भाई, होता क्या है कि यहाँ जो आपका प्लस तीन प्लस तीन करके अरेंजमेंट किया है, ये हो सकता है कि इसका अरेंजमेंट बराबर हो, इसका अरेंजमेंट कुछ अलग हो, इसका अरेंजमेंट कुछ अलग हो, इसका अरेंजमेंट कुछ अलग हो। तो कहीं कहीं आपको अपोजिट लेटर का भी पोजीशंस या फिर उसमें से कुछ और माइनस कर देगा। इन सारे तरीकों को अपने दिमाग में रखना पड़ेगा, टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस दिमाग में रखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आ जाइए, हम लोग चलते हैं अगले वाले सवाल पे। अगला वाला सवाल क्या कह रहा है कि एच के लिखा है, क्या लिखा है भाई, यहाँ पे लिखा है एच और के, ठीक है, एच और के लिखा है, ये बीच में गैप छोड़ दिया है, आगे लिखा है पी और क्यू लिखा है, और फिर टी और यहाँ टी लिखा है ना, उसके बाद एक्स और डब्ल्यू लिखा है। यहाँ पे भी क्वेश्चंस को बना सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है। ये सी एच एस एल दो हज़ार सत्रह में पूछा हुआ सवाल है, सेकंड शिफ्ट का सवाल है आपका। अब देखो यहाँ पी से अगर टी जाएंगे, क्यू से टी जाएंगे, तो पी से अगर टी यहाँ पे गए तो ये सोलह और सोलह बीस मतलब प्लस चार करेगा, यहां से जाएंगे तो प्लस चार करेगा। अच्छा, Q का सत्रह होता है, सत्रह बीस प्लस तीन कर रहा है, और यहाँ बीस और तीन आपका तेईस करेगा। सबका पोजीशन ऑफ लेटर अगर आप देखोगे तो। अच्छा, यहाँ आठ हो जाएगा, यहाँ ग्यारह, क्योंकि H का पोजीशन एट होता है, K का पोजीशन इलेवन होता है, ठीक है। अब जब यहाँ आठ से तुम अगर चार करोगे तो चार तो यहाँ पैटर्न हमको पता चला ना, तो आठ चार बारह, बारह पे क्या आएगा, L आने वाला है, और फिर बारह में चार जोड़ोगे तो सोलह होगा, सोलह पे P आएगा। तो हम लोग कह सकते हैं कि L option यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं, इस दोनों का एलिमिनेट कर दो। अब दूसरे वाले में तीन जोड़ा गया है तो यहाँ भी हम लोग तीन जोड़ेंगे, और ग्यारह और तीन चौदह, तो L और N हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई। आ जाइए नेक्स्ट वाले सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट वाला सवाल हमारा एन आई पी करके देके रखा है, एन आई और पी। उसके बाद दिया है कि के, जी और ओ, और फिर एच, ई और एन, और फिर ई, सी और एम। पहले हम लोग ऊपर से नीचे आते थे या फिर लेफ्ट से राइट जाते थे तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में था, बढ़ता हुआ क्रम में था। लेकिन अब क्या है कि अब हम लोग यहाँ पे घटते हुए क्रम में आएंगे, और जैसे ही घटते हुए क्रम में आएंगे तो ये चौदह, ये ग्यारह, ये आपका आठ, ये आपका पांच, ठीक है। तो ये माइनस तीन करेगा, यहाँ से भी माइनस तीन करेगा, यहाँ से भी माइनस तीन करेगा, तो नेक्स्ट वाले में फिर से माइनस तीन करेगा तो दो होगा, और दो पे बी आता है, सारे लोगों को पता है, बी यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, कैंसिल कर दो। अच्छा, यहाँ अगर आओगे तो सोलह, पंद्रह, चौदह, तेरह, और यहाँ क्या आएगा बारह, बारह पे एल आएगा, तो जिसके लास्ट में एल होगा वही आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर टू हमारा क्या हो जाने वाला है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये स्टार्टिंग में बी है और लास्ट में एल है, बीच वाला ए ही आएगा, ये कंफर्म है, क्योंकि ऑप्शन हमारे पास सिर्फ एक ही बचा है। तो स्पीड में बनाने का, निकलने का तरीका हमारा यही होता है। चलिए नेक्स्ट वाले सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट वाला सवाल हमारा जी एल पी रेखा है। अब तुम जरा ध्यान देना, ये सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह मतलब के, तो ये वाला ऑप्शन चला गया, सारे में के है और उस वाले लास्ट में एल है आपका, के नहीं है, ठीक है। चलिए अब यहाँ आते हैं, एल के बाद एन हो जाएगा, मतलब ये बारह हो जाएगा, ये आपका कितना चौदह हो जाएगा, मतलब प्लस टू किया है, और एन के बाद सोलह, चौदह के बाद सोलह प्लस टू करेगा तो आर के बाद प्लस टू करेगा तो के के बाद टी आएगा, तो ये वाला ऑप्शन नहीं, ये वाला ऑप्शन नहीं, ऑप्शन हमारा ये वाला सही हो जाएगा। तो एलिमिनेट करना सीखेंगे। सी एच एस एल का सवाल है, दो हज़ार अठारह का सवाल है आपका, और वो भी आपका फर्स्ट शिफ्ट का सवाल है, ठीक है। तो एलिमिनेट करना सीखोगे, देखो थोड़ा सा कठिन है लेकिन एक बार प्रैक्टिस में आ जाओगे ना भाई, तो प्रैक्टिस में आने के बाद क्या है कि दुनिया का कोई ताकत तुमको क्वेश्चंस बनाने से नहीं रोक सकता है, और दोबारा तो पढ़ना ही नहीं, हम लोगों को सिर्फ एक ही बार पढ़ना है, ठीक है। अब देखो यहाँ S T U V W W सारे में ए के बाद डी आया मतलब प्लस तीन किया, डी के बाद जी आया प्लस तीन किया, जी के बाद जे आया प्लस आपका कितना करेगा ये सात, सॉरी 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 एक मिनट, ए के बाद क्या कर रहा है डी कर रहा है, डी के बाद जी, ठीक तो है, प्लस तीन, तो ये आपका चार पे आ जाएगा, प्लस तीन करेगा तो ये सात पे आ जाएगा, और सात से प्लस तीन करेगा तो यहाँ क्या आ जाएगा जे आ जाएगा, और फिर प्लस तीन करेगा यहाँ पे तो आपका कितना आएगा एम आ जाएगा, क्योंकि एम तेरह पे आता है। तो देखो भी के बाद डब्ल्यू, डब्ल्यू के बाद एम आना चाहिए, तो ये दोनों ऑप्शन तो चला गया। अब वाई के बाद डी है, डी के बाद आई है, आई के बाद एन है, तो वाई का पच्चीस पोजीशन होता है, इसका चार होता है, ठीक है। अब तुम्हारे मन में चल रहा होगा कि सर जेड हमारा छब्बीस पे खत्म हो जाएगा, तो ए हमारा सत्ताईस से स्टार्ट होगा, बी हमारा अट्ठाईस हो जाएगा, ठीक है, सी हमारा उनतीस हो जाएगा और डी हमारा तीस हो जाएगा। तो ये क्या किया है, पच्चीस से डी गया है, तो y बराबर कितना, पच्चीस से अगर डी जाएगा तो कितना प्लस करेगा, पांच प्लस करेगा। तो यहां से यहां जाने में इन्होंने पांच प्लस किया है, और यहां डी से आई जाएगा तो ये नौ होता है, फिर यहां पांच प्लस करेगा और नौ पांच चौदह, और लास्ट में भी इसको पांच करना पड़ेगा, तो चौदह पांच उन्नीस, उन्नीस पे क्या आता है आपका एस आता है, तो डब्ल्यू एम एस आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऐसे भी बना सकते हैं, या फिर कोई एक नंबर आपको ऐसा पकड़ना पड़ेगा जो आपको आंसर तक पहुंचा दे, ये हमेशा ख्याल रखिएगा। चलिए नेक्स्ट वाले पे चलते हैं। लिखा है ए डी एच और एम, कहने का मतलब यहाँ पे क्या होता है, एक चार आठ और तेरह। तो तुम अगर देखोगे ये तीन किया, ये चार ऐड करेगा, ये पांच करेगा, ये छह करेगा, उन्नीस होगा, उन्नीस पे एस होगा, यही हमारा आंसर है। और ये सारा सवाल पूछा हुआ है। आगे चलते हैं, आगे चलिए भाई, लिखा है ए का सी से रिलेशन है, सी का ई से रिलेशन है, ई का भैया किससे हो जाएगा रिलेशन, तो ए का पोजीशन वन होता है, सी का थ्री होगा, दो ऐड करेगा, अच्छा दो ऐड करेगा तो तीन और दो पांच, पांच और दो सात, मतलब जी कंफर्म होने वाला है, तो एफ का तो बारी ही नहीं आएगा, एफ का तो टर्न ही नहीं आएगा, तो एफ को वहां से एलिमिनेट कर देंगे। उसके बाद एन के बाद पी आएगा, पी के बाद आर आएगा, तो एन पी का मतलब दो का डिफरेंस, एन का चौदह, पी का सोलह, दो का डिफरेंस हो जाएगा। और फिर यहां भी दो का डिफरेंस, तो यहां भी दो का डिफरेंस, तो टी आना तय है, तो जी और टी तो तय है भैया। चलिए बीस के बाद बाईस के बाद चौबीस, चौबीस के बाद छब्बीस, छब्बीस का मतलब क्या, जेड, तो जी टी जेड हमारा बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट पे। ये क्या कह रहा है, लिखा है क्या, ये ट्वेंटी है, ये ट्वेंटी थ्री है आपका, ये ट्वेंटी सिक्स है, समझ रहे हो बात को, तीन का डिफरेंस है। अब छब्बीस और तीन उनतीस होगा, तो सत्ताईस पे ए, अट्ठाईस पे बी, उनतीस पे सी, और सी वाला हमारे पास दो ऑप्शन है, तो यहाँ पे पहला क्या हो जाएगा, सी। अब चलिए ए के बाद डी, डी के बाद जी, मतलब तीन ऐड कर रहा है, तो जी के बाद क्या आएगा, जे आएगा। अब जैसे ही जे आएगा तो आई नहीं होगा, तो यहाँ पे सी जे वाई हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो छोटा छोटा सवाल है, बनते चला जाएगा। आगे चलिएगा, ये आपका चौबीस आएगा, ये आपका बाईस आएगा, ये बीस आएगा, ये अठारह आएगा, तो ये तो सोलह आना चाहिए, यही तो, क्योंकि दो ही का डिफरेंस है ना, और जब दो का डिफरेंस होगा तो आगे भी वही चलेगा। तो आर में से दो जाएगा तो पी, पी मतलब सिक्सटीन, तो सिक्सटीन वहां पे हम लोगों ने लिख दिया है। ठीक है, अब यहाँ पे सोलह है, सोलह से ये चौदह, चौदह से ये बारह, बारह से दस और दस से आठ आ जाएगा, मतलब एच आना तय है, तो पी और एच आएगा। अब ए और बी में से देखना है, ये ग्यारह दस आठ, ठीक है, ग्यारह दस, एक माइनस किया, दो माइनस किया, और यहाँ तीन माइनस करेगा, और यहाँ चार माइनस करेगा, तो पांच में से चार गया, एक बचेगा, तो लास्ट में क्या आएगा, ए, एक का मतलब तो ए ही होता है ना, तो यहाँ पी एच ए हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे आ जाइएगा, आगे वाले सवाल पे चलते हैं। लिखा है man O D R Q J B Q G भी आपका और एस जे जेड। अब क्वेश्चन जो है वो आराम से बनेगा, क्योंकि हम लोगों को पूरा का पूरा याद हो गया है या फिर याद करना पड़े, लेकिन बार बार लिखने से फायदा नहीं, हम लोगों को क्वेश्चन पे ही ट्राई करना पड़ेगा। ठीक है, देखोगे तेरह पंद्रह सत्रह उन्नीस इक्कीस, मतलब ये दोनों ऑप्शन भी हो जाएगा। एक के बाद चार सात दस और तेरह, मतलब एम होगा, तो आंसर ये इस तरीके से बनाओ। चलिए आगे चलते हैं, चौबीस, तेईस, बाईस, इक्कीस और आपका बीस, बीस कहने का मतलब टी होगा। दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, अठारह मतलब क्या आर हो जाएगा, ये ऑप्शन चला जाएगा, ये आंसर इस तरीके से बनाओ। आगे आ जाइएगा, लिखा है ए के बाद ई, ई के बाद आई, मतलब ए ई के बीच का डिफरेंस चार और ई आई के बीच का डिफरेंस चार, ठीक है, पांच और चार नौ, नौ और चार तेरह, तेरह मतलब एम, ये दोनों ऑप्शन चला गया तो एम फिक्स हो गया। ई के बाद आई आएगा, मतलब यहाँ भी चार का डिफरेंस है, और आई के बाद एन आएगा मतलब पांच का डिफरेंस है, तो एन के बाद छह होगा, बीस मतलब टी होने वाला है, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक। क्लियर है। आ जाइए नेक्स्ट वाले सवाल पे। लिखा है वी टी सी भी बाईस जेड है ना, यहाँ बाईस और छब्बीस, फिर आपका कितना यहाँ पे तीस आ जाएगा, मतलब चार चार का डिफरेंस ले रहा है, और डी के बाद एच, एच के बाद कितना आठ चार बारह पे एल आएगा, तो ये दोनों ऑप्शन चला गया, तीनों आंसर हमारा ये हो जाएगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट वाले पे चलते हैं। लिखा है क्या कि ई के बाद डी लिखा है, ठीक है, ई के बाद डी लिखा, सी लिखा, तो यहाँ क्या हो जाएगा बी, तो ऑप्शन ये दोनों चला जाएगा, एक एक माइनस कर रहा है। जी के बाद एफ लिखा है, मतलब ये कितना सात और छह, सात छह पांच और चार हो जाएगा डी, तो ये भी ऑप्शन चला गया, ये हमारा सही आंसर है। आगे आ जाइएगा, आगे लिखा है कि एच के बाद एल, मतलब आठ नौ दस ग्यारह बारह, आठ चार बारह, बारह चार सोलह, सोलह चार बीस, बीस चार चौबीस, तो यहाँ पे आंसर हमारा कितना एक्स, ठीक है। आगे आ जाइए, आगे कैसे बनाएंगे सवालों को, यहाँ लिखा है आर के बाद टी लिखा है, ठीक है, आर के बाद मतलब अठारह के बाद बीस, बीस के बाद बाईस के बाद चौबीस, चौबीस के बाद छब्बीस, ये तीनों चला गया, आंसर हमारा ये हो जाएगा, ठीक है। यहां तक कोई परेशानी नहीं। आगे चलते हैं, आगे चलिएगा, लिखा है वाई के बाद वाई के बाद क्या है आ, भी है, है ना, तो पच्चीस में से तीन घटा रहे हैं भैया, पच्चीस में से तीन जाएगा बाईस, बाईस में से तीन जाएगा उन्नीस, उन्नीस में से तीन जाएगा सोलह, सोलह का मतलब पी तो कंफर्म है। आगे आ जाइए, यहाँ से छब्बीस में से तीन गया तेईस, यहाँ तीन गया बीस, बीस में से तीन जाएगा सत्रह, मतलब पी और क्यू आपका सही आंसर है, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए, लिखा है क्या कि एच के बाद एच, एच है ना, एच यहाँ है, एच के बाद एफ है छह, चार, चार के बाद दो, दो के बाद क्या आ जाएगा भाई माइनस दो तो फिर से होगा, आठ के बाद छह आया, छह के बाद चार, चार के बाद दो, दो के बाद फिर से माइनस करेगा, अट्ठाईस में से दो जाएगा भाई छब्बीस, छब्बीस पे क्या आएगा जेड आएगा, तो जेड हमारा सही आंसर। आ जाइए नेक्स्ट वाले सवाल पे चलते हैं। लिखा है सोलह के बाद यहाँ अठारह, बीस, बाईस और ये चौबीस, चौबीस का मतलब दोनों ऑप्शन चला गया, जब दोनों ऑप्शन चला जाएगा सी के बाद यहाँ ई लिखा है, मतलब सी का तीन दो पांच ई, पांच दो सात, सात दो नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह पे के आएगा, आंसर हमारा क्या हो जाएगा पहला नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वाले पे चलते हैं। एच के बाद जी है, जी के बाद एफ है, एफ के बाद ई है, बताना क्या होगा। ये आठ सात छः पाँच, आठ सात छः पाँच, यहाँ चार होगा, चार का मतलब डी होगा, पंद्रह उसके बाद तेरह, पंद्रह के बाद क्या हो जाएगा तेरह, पंद्रह के बाद तेरह, दो का डिफरेंस है, यहाँ भी आ, तीन का डिफरेंस है, और ये आपका कितना देखोगे पंद्रह के बाद यहाँ पे तेरह लाया, दो का डिफरेंस है, तेरह के बाद दो घटाया तो ये ग्यारह हो जाएगा, नौ, फिर यहाँ जी होना चाहिए, जी हो जाएगा तो ये वाला ऑप्शन चला जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। चलिए तो पहला अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि ये इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या क्या रहा है, तो इक्कीस नंबर जो सवाल है वो लिखा है बी टी क्यू एम और नेक्स्ट वाला आपसे पूछा जा रहा है। तो मैंने आपको पिछले वाले क्लास में बताया था कि जब भी ऐसा कोई सीरीज आएगा तो हम लोग ऑप्शन से भी एलिमिनेट कर सकते हैं या फिर पोजीशंस ऑफ लेटर को इस तरीके से हम अरेंज करेंगे कि देख के आंसर हम लोगों को पता चल जाएगा, ठीक है। तो बी का पोजीशन बाईस होता है, टी का कितना बीस होता है, इसका सत्रह होता है और इसका तेरह होता है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ अरेंजमेंट है। तो नेक्स्ट वाला लेटर हमारा क्या होगा देखेंगे भाई, यहाँ पे माइनस दो किया गया, यहाँ माइनस तीन और यहाँ पे कितना माइनस चार, तो नेक्स्ट वाले में कितना माइनस पांच किया जाएगा और तेरह में से पांच जाएगा तो आठ बचेगा और आठ पे हमारा क्या आता है एच आता है। तो यही इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ना। पोजीशंस ऑफ लेटर याद होना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि बहुत सारा नोटिफिकेशन आपके पास नहीं पहुंच पाता है क्लासेस वगैरह का। आठ बजे सी एच एस एल की जी के जी एस की क्लासेज होती है, पूरा सीरीज वाइज वहां पे क्लास हो रहा है और नौ बजे से ये क्लास आपको मिल जाता है, ठीक है। चलिए बाईस नंबर वाले सवाल पे आते हैं कि पहले हमारा क्या था कि एक लेटर का पूरा का पूरा सीरीज पूछा जाता था, अब दो लेटर का सीरीज पूछा जाएगा, आगे तीन लेटर का और चार लेटर का भी सीरीज हमारे पास हो सकता है। एफ और टी आपका दो लेटर है, जे और एक्स आपका दो लेटर है, एन और बी आपका दो लेटर है, आर और एफ आपका दो दो लेटर है, ठीक है। तो पहला वाला जो लेटर होगा उसका कनेक्शन पहले वाले से होगा और दूसरे वाले का दूसरे वाले से कनेक्शन हो जाएगा। तो भैया देखोगे यहाँ पे कि जे का एफ का पोजीशन सिक्स होगा, जे का टेन होगा, एन का चौदह होगा और आर का एटीन होने वाला है। तो प्लस चार अरेंज कर रहा है, यहाँ भी चार भैया बढ़ा रहा है, यहाँ भी चार बढ़ा रहा है और यहाँ भी आपका चार बढ़ाएगा, तो अठारह और चार आपका क्या बाईस होगा और बाईस मतलब क्या भी होगा और भी सिर्फ और सिर्फ हमारा ऑप्शन नंबर थ्री में है। तो ये जो मेथड होता है आपको वो एलिमिनेट मेथड आपका कहलाता है। एलिमिनेट कर देंगे, ऑप्शन को छांट देंगे। आ जाइए, तीन तीन लेटर वाला भी हमारे पास सवाल है, लिखा है के के बाद एच लिखा है, तो किंग्स इलेवन, एच एट, ई का फाइव होगा। नेक्स्ट वाला आपसे पूछा गया है कितना का डिफरेंस है, माइनस तीन करेगा, माइनस तीन, तो यहां वाले पहले लेटर में भी माइनस तीन करेगा, तो पांच में से तीन जाए कितना बचेगा, दो बचेगा, तो दो का मतलब बी होता है। ऑप्शन नंबर फोर हमारा क्या होगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। और ये सी एच एस एल के दो हज़ार अठारह में पूछा गया सवाल है।
आपका फर्स्ट शिफ्ट का सवाल है ये, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। लिखा है जी का सेवन है, जे का टेन है आपका, एम थर्टीन और ये आपका सिक्सटीन। कितना बढ़ाया बोलोगे गुरुजी तीन बढ़ाया, इतना आसान सवाल कहीं पूछता है क्या? लेकिन पूछा है, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है भाई, जो जैसा पूछा है मैं आप लोगों को बता देता हूं। उन्नीस पे क्या आएगा, एस आएगा, तो आर वाला ऑप्शन चला गया क्योंकि दो दो एस का हमारे पास ऑप्शन है, तो नेक्स्ट वाला भी हमको चेक करना पड़ेगा, ठीक है। या फिर दिमाग में पहले से बिठा सकते हैं कि यहाँ दो ऑप्शन बराबर है, दो ऑप्शन बराबर है, ठीक है, के एल एल एम है, तो लास्ट वाले को भी चेक कर सकते हैं, कोई इशू नहीं होने वाला है। तो एक्स का ये चौबीस होगा, ये इक्कीस होगा, यहाँ भी तीन घटाया, ये अठारह होगा, यहाँ भी तीन घटाया, ये पंद्रह, यहाँ भी तीन घटाया। अब पंद्रह माइनस तीन बराबर क्या होगा, बारह, और बारह पे क्या आएगा, एल आएगा। तो ऑप्शन नंबर टू हमारा बिल्कुल क्या होगा, सही हो जाएगा। विद इन सेकेंड सारे क्वेश्चन को बना सकते हैं। आ जाइए, आर का अठारह होता है, ये ट्वेंटी हो जाएगा, ये बाईस हो जाएगा, ये चौबीस हो जाएगा, तो यहाँ प्लस टू, यहाँ प्लस टू, यहाँ प्लस टू, तो यहाँ भी प्लस टू करेगा, छब्बीस पे जेड आता है और जेड वाला सिर्फ और सिर्फ हमारे पास एक ही ऑप्शन देके रखा है, तो एलिमिनेट कर देंगे, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, क्वेश्चंस बनना चाहिए और एकदम एक्यूरेट एक्यूरेसी के साथ और विद इन टाइम बनना चाहिए आपका, ठीक है। चलिए बी के बाद एफ आया, दो छह दस, मतलब यहाँ देखोगे चार इंक्रीज किया है, यहाँ चार तो यहाँ भी चार, एन वाला ऑप्शन होगा, तो सिर्फ हमारा थर्ड नंबर क्या है वो आपका एन जिसके फर्स्ट लेटर में है, वो ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड है। क्या जी समझ में आ रहा है? तो एक बार कमेंट करते चलिएगा, फटाफट से चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा और वीडियो को जिन लोगों को जरूरत है, जो लोग तैयारी कर रहे हैं उन लोगों तक पहुंचाने का जरूर से कष्ट करिएगा, ठीक है। चलिए बी का बाईस होगा, ये सत्रह होगा, ये बारह होगा, ये सात होगा। कितना भाई, यहाँ पांच माइनस करेगा, यहाँ पांच और यहाँ पांच और यहाँ भी पांच माइनस करेगा, तो यहाँ कितना हो जाएगा, यहाँ दो हो जाएगा, दो का मतलब बी होगा, तो ऑप्शन नंबर हमारा फोर क्या है, बिल्कुल सही है। ये भी अठारह में पूछा गया सवाल है, सी एच एस एल में पूछा गया सवाल है। सी जी एल वाले पे भी आएंगे क्योंकि सारा अकॉर्डिंग टू जो भी आपका सीरीज दिया गया है उस हिसाब से हम लोग चैप्टर के हिसाब से करा रहे हैं, और ये सारा का सारा बुक का सवाल है। बारह हजार नौ सौ पचास जो किरण पब्लिकेशन का बुक होता है उसका सवाल है। देखो ये पांच है, ये नौ है, ये चौदह है, तो कितना चार बढ़ाया, यहाँ पे पांच बढ़ाया, नेक्स्ट वाले में छह बढ़ाएगा, चौदह छह बीस, मतलब आंसर हमारा टी हो जाएगा। कितना आसान सवाल है, कितना मजा आ रहा है फटाफट से बनाने में। इसी तरीके से reasoning को दस से बारह मिनट में आप लोगों को सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए दो चार छह आठ दस पे जे आ जाएगा, तो जे दो जगह कॉमन है भाई। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, पांच सात नौ ग्यारह तेरह, तेरह पे एम आएगा, तो एम वाला ऑप्शन ऑप्शन नंबर थर्ड है आपका, बिल्कुल सही हो गया, कोई परेशानी नहीं है। आ जाइए अगले वाले सवाल पे।
अगला वाला सवाल ये सात है, ये आठ है, नौ है, दस है, ग्यारह होगा, ये दोनों ऑप्शन चला गया, कैंसिल हो गया, तो ये बारह होगा, ये चौदह मतलब प्लस दो करेगा, ये सोलह प्लस दो करेगा तो अठारह दो बीस होगा, बीस का मतलब टी होगा, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा। इस तरीके से क्वेश्चंस को बनाएंगे, ठीक है। आगे चलिए भाई, आगे क्या लिखा है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन वाले में लिखा है क्या, यहाँ पे एल एन पी है, यही लिखा गया है ना, एल एन पी है, एम ओ क्यू है, तो एल का पोजीशन बारह, ये तेरह, ये चौदह, नेक्स्ट वाले में पंद्रह, तो पंद्रह वाला सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन हमारा टू है, तो ये हमारा आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वाले में K V S Q B Y दिया गया है, K V S Q B Y W H E और सी एन के दिया गया है, तो ये ग्यारह हो जाएगा, ये सत्रह और ये तेईस हो जाएगा और ये तीन। तुम एक बात बताना, ये छह करेगा, सात छह तेरह, छह करेगा, यहाँ भी छह करेगा। बोलोगे गुरुजी डब्ल्यू का मतलब तेईस होगा, तो डब्ल्यू एक्स वाई और जेड, तो पूरा का पूरा सीरीज लिखेंगे, ये चौबीस, ये पच्चीस और ये छब्बीस, और ए जो है वो सत्ताईस हो जाएगा, क्योंकि छब्बीस के बाद सत्ताईस होगा और जेड के बाद ए का फिर से साइकिल चलने लगता है। तो ये बी आपका कितना हो जाएगा भैया, अट्ठाईस हो जाएगा, सी आपका उनतीस हो जाएगा, तो तेईस प्लस छः करेगा तो उनतीस, यही तो लिखा है। अब तीन प्लस छः करेगा तो नौ होगा, नौ पे क्या होगा, आई हो जाएगा, तो आई यहाँ नहीं यहाँ नहीं, सिर्फ ऑप्शन आपका फर्स्ट वाला फॉलो कर रहा है। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। आगे आ जाइए, आगे लिखा है एन भी एक्स मतलब चौदह, बारह, दस और ये कितना आठ होगा, तो आठ वाला ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ हमारा चार है। चलिए क्लियर है, सॉरी समझ में आ रहा है। आगे चलिएगा, ये आठ है, ये चौदह है, ये बीस है और ये छब्बीस है। बोलोगे सर कुछ नहीं किया गया है, छः छः प्लस किया गया है, तो यहाँ छः करेंगे तो छः का मतलब एफ होगा, एफ मतलब क्या, ऑप्शन नंबर थर्ड होगा। ये C H S L tier आपका टू में, सॉरी टीयर वन में पूछा गया सवाल है, फर्स्ट शिफ्ट का सवाल है, अठारह का ही सवाल है। तो पांच सालों का जो प्रीवियस ईयर होता है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एग्जामिनेशन के लिए, और इससे आपको पता चलता है कि भाई क्या पूछा जाएगा, क्या नहीं पूछा जाएगा, किस तरीके से क्वेश्चंस का अरेंजमेंट आगे होगा। तो ये सारा का सारा आपको चीज किरण पब्लिकेशन वाले बुक में ही मिलने वाला है, chapter wise question, types wise question. तो फटाफट से जल्दी से सारा क्वेश्चंस आप लोगों को खुद भी बनाना है, और सिर्फ मैं यहाँ आपको टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस बताता हूँ, ठीक है भाई। चलिए, तो मेहनत आपको भी बराबर करना है। वहां पे डी का पोजीशन चार होगा, I nine, ये फोर्टीन, ये उन्नीस होगा, कितना पांच जोड़ेगा, कितना पांच जोड़ेगा, कितना पांच जोड़ेगा, आगे कितना पांच जोड़ेगा। चौबीस पे क्या आता है, एक्स आता है, और एक्स मतलब क्या, question sorry option number four आपका हो जाएगा। चलिए छत्तीस वाले पे आते हैं। डी का पोजीशन चार होगा, जेड का छब्बीस होगा, भी का आपका कितना बाईस होगा, इसका अठारह होगा। तुम बात बताओ कि क्या किया गया है। अगर इधर से इधर आएंगे मतलब ये तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में जाएगा, लेकिन राइट से लेफ्ट आएंगे तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में जाएगा, बढ़ता हुआ क्रम में। तो कंफ्यूजन होता है, चार के बाद छब्बीस बहुत बड़ा गैप है, लेकिन घटाओगे तो बहुत छोटा गैप लगेगा। कैसे इधर से इधर आए तो प्लस चार करेगा, ये प्लस चार, और इधर भी तो प्लस चार करेगा ना, और इधर से जाएंगे तो माइनस चार करेगा। ऐसा तो कोई परेशानी है नहीं आपके साथ या फिर हमारे साथ, ठीक है। चलिए तो इसमें से फिर क्या करेगा, ये प्लस चार करेगा तो ये बाईस होगा, और सॉरी बाईस नहीं होगा भाई, बाईस नहीं होगा, यहां से यहां जाएगा तो आपका माइनस चार करेगा तो अठारह में से चार जाएगा कितना, चौदह हो जाएगा, और चौदह पे सिर्फ और सिर्फ हमारा ऑप्शन नंबर टू क्वालिफाई कर रहा है, तो इसी यही इसके इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलिए आ जाइए नेक्स्ट वाले सवाल पे। सैंतीस नंबर सवाल, मैंने कहा था कि एक लेटर से भी सवाल पूछेगा, दो लेटर से भी सवाल पूछेगा, तीन लेटर से भी सवाल पूछेगा, और चार पांच से भी आपसे पूछा जा सकता है। अभी तो इंक्रीजिंग ऑर्डर डिक्रीजिंग ऑर्डर में सवाल पूछा जा रहा है, लेकिन कहीं कहीं जो उसका प्लेस वैल्यू रहेगा उसका स्क्वायर कर देगा अगर अल्फाबेट और नंबर के साथ सवाल आएगा तो। तो बहुत सारे टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस है जो आपको बारी बारी से करके क्वेश्चंस बनाना है, लेकिन टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस पे ध्यान ज्यादा देना है। अगर आप टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस पे ध्यान ज्यादा दोगे तो क्या होगा, सारा टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस क्लियर हो जाएगा। लेकिन प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस को बनाना इंपॉर्टेंट है, समझदारी के लिए टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस को देखना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए यहाँ पे one three five seven, next क्या होगा, नाइन होगा। नाइन मतलब तुम ही बताओ ना क्या होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड। तो चार लेटर का सवाल हो, पांच लेटर का सवाल हो, विद इन सेकंड बनाना हमारा काम है, जिसको हम लोग बनाते आ रहे हैं। आ जाइए, hat M F Y H A T M F Y R K D और डब्ल्यू पी I लिखा है। ये आठ होगा, ये तेरह होगा, ये अठारह होगा, ये आपका तेईस होगा भाई। तो यहाँ अगर देखोगे तो आठ और पांच तेरह, तेरह पांच, ये पांच, ये पांच, तो पांच तीन कितना आठ, अट्ठाईस मतलब बी होगा, और बी मतलब क्या, ऑप्शन नंबर चार होगा। बोलो हाँ या ना। ये भी अठारह में पूछा हुआ सवाल है। इतना सारा सवाल सिर्फ सीरीज से आपसे पूछा जा सकता है, तो आप समझ रहे हैं कितना वैल्यू है सीरीज का। और सीरीज में सिर्फ अल्फाबेट का ही वैल्यू नहीं है, नंबर वाला भी सीरीज आपसे पूछ देगा, कभी कभी अल्फाबेट और नंबर को मिला के आपसे पूछ देगा, तो ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। के का पोजीशन इलेवन होगा, पंद्रह उन्नीस तेईस होगा। नेक्स्ट पूछा जा रहा है, चार अरेंज किया, चार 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 प्लस किया, तेईस चार सत्ताईस होगा, सत्ताईस पे ए आएगा, तो आंसर हमारा वन हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहां अगर देखेंगे तो ये सोलह है, ये आपका कितना है भाई, ये सत्रह है, ये आपका कितना है, ये आर लिखा गया ना, हाँ आर ई ओ है, ये अठारह है, सोलह सत्रह अठारह और ये उन्नीस आएगा, तो उन्नीस पे एस है, मतलब एस का दो दो ऑप्शन देके रखा है, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब वही होगा, देखो सी के बाद डी है, मतलब तीन के बाद चार पांच छह, छह का मतलब एफ होगा, तो ऑप्शन नंबर थ्री क्या है, एफ को क्वालिफाई कर रहा है, तो हम लोग ऑप्शन नंबर क्या करेंगे, तीन वहां पे लगा देंगे। ठीक है, आ जाइए आगे वाले सवाल में। लिखा है भाई तुम कहोगे इक्कीस है, पंद्रह है, नौ है, ये तीन है, कितना, यहाँ माइनस छः करेगा, यहाँ माइनस छः, यहाँ माइनस छः, तो यहाँ माइनस छः। सी का मतलब मैंने अभी जस्ट आपको बताया है कि जेड का मतलब छब्बीस होगा, ए का मतलब सत्ताईस होगा, बी का मतलब अट्ठाईस होगा, ठीक है, उसके बाद सी का मतलब उनतीस होगा। तो भाई उनतीस में से छह अगर घटाएगा, यहां से देखोगे तो ये सारा का सारा डिक्रीजिंग ऑर्डर में जा रहा है, तो घटता हुआ क्रम में, तो उनतीस में से अगर यहाँ पे घटाता है कितना सिक्स, तो आपका तेईस आएगा। तेईस पे क्या आएगा W, और W हमारा सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन में देके रखा है। बातें आ रही है समझ में भाई, बातें आ रही है समझ में तो फटाफट से लाइक कर दो और एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दो, सेशन को शेयर कर दीजिएगा। ये तीन है, ये सात है, ये ग्यारह है, ये पंद्रह है, मतलब तीन सात ग्यारह पंद्रह। तो नेक्स्ट वाला सत्रह नहीं होगा, सत्रह इसलिए नहीं होगा कि यहाँ तीन प्लस चार, सात प्लस चार, यहाँ चार और यहाँ चार, ठीक है, उन्नीस होगा, है ना। पंद्रह चार क्या हो जाएगा उन्नीस, तो उन्नीस वाला तो भैया तीन तीन ऑप्शन है। अब इसमें से कैसे हम लोग छाटेंगे, एलिमिनेट कैसे करेंगे, तो यहाँ अगर देखा जाएगा तो नेक्स्ट वाला उठाओ, ये बारह सोलह बीस, बीस चार चौबीस और चौबीस चार अट्ठाईस होगा। अट्ठाईस का मतलब बी होता है, तो बी मतलब ऑप्शन नंबर चार आपका क्या है, बिल्कुल सही आंसर है। ये भी अठारह का ही सवाल है, ये थर्ड शिफ्ट का सवाल है, सारे शिफ्ट का सवाल मैं आपको करा रहा हूं। चलिए नेक्स्ट वाले पे आते हैं। नेक्स्ट वाला हमारा क्या है, K मतलब ग्यारह, P मतलब सोलह, U इक्कीस और Z छब्बीस है आपका। ग्यारह और पांच, सोलह पांच, इक्कीस पांच, छब्बीस और पांच मतलब E होगा। तो आंसर हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, थर्ड बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वाले पे आते हैं। लिखा है C का पोजीशन थ्री है, ये सेवन है, ये इलेवन है, ये पंद्रह, तीन सात ग्यारह पंद्रह मतलब उन्नीस, उन्नीस मतलब चार चार प्लस किया जा रहा है। ये आपका बारह सॉरी बारह सोलह बीस चौबीस और ये क्या आएगा अट्ठाईस आएगा। अट्ठाईस मतलब option number B, option number third आपका क्या है, बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वाले पे आते हैं। तुम देखोगे एल बारह बारह पंद्रह सत्रह और आपका क्या होगा बारह पंद्रह और ये सत्रह। ठीक है, तो बारह तीन, ठीक है, पंद्रह और दो सत्रह, सत्रह और सॉरी अठारह है ना भाई, अठारह होगा ना, तो ये तो तीन करेगा प्लस तीन करेगा इक्कीस होगा, इक्कीस पे यू आता है, सिर्फ तीन तीन ऑप्शन है आपका, एक ऑप्शन तो पी वाला था। नेक्स्ट वाले को चेक करो, पंद्रह सत्रह उन्नीस और इक्कीस आएगा, मतलब डबल you होगा, डबल you होगा तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका क्या होगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, आ जाइए आ जाइए अगले वाले सवाल पे। छियालीस क्या है, ये वन है, ये थ्री है, ये फाइव है, तो एक दो तीन, तीन दो पाँच, पाँच दो सात, सात का मतलब जी दो ऑप्शन में, पी सोलह अठारह बीस और ये बाईस, बाईस का मतलब भी ऑप्शन नंबर सेकंड आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए एक बार फिर यहाँ सवाल लिखा है पी आर टी भी, मतलब सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस और ये आपका छब्बीस, छब्बीस मतलब जेड हो जाएगा और जेड दो दो ऑप्शन में है, ये तीन छः नौ बारह पंद्रह मतलब तीन तीन जोड़ा है तो नेक्स्ट वाले में अठारह, अठारह का मतलब आर होगा, ऑप्शन नंबर आपका सी। ये कांस्टेबल जीडी में पूछा हुआ सवाल है, आपका एनआईए में पूछा हुआ सवाल है, एसएसएफ में पूछा हुआ सवाल है, ठीक है, राइफल मैन में जीडी में पूछा हुआ सवाल है, मतलब एक तीन दो हजार उन्नीस फर्स्ट शिफ्ट का सवाल ऐसा इसमें पूछा गया है। ठीक है, आ जाइए नेक्स्ट वाले पे आ जाइए। ए के बाद डी है, मतलब ए का एक डी का चार, तो तीन जोड़ेगा, तीन यहाँ भी तीन यहाँ भी, ठीक है, तो तीन जोड़ेगा तो एम होगा, एम का मतलब ऑप्शन नंबर फोर। ये जीडी में पूछा हुआ सवाल है। चलिए आगे आते हैं। आगे लिखा है ये आपका पच्चीस चौबीस बाईस है ना, पच्चीस चौबीस, फिर आपका क्या है बाईस है उन्नीस है आपसे पूछा गया है, तो यहाँ कितना माइनस वन किया, यहाँ पे कितना माइनस दो माइनस तीन, यहाँ माइनस चार करेगा, उन्नीस में से चार जाएगा पंद्रह, पंद्रह मतलब क्या ऑप्शन नंबर एक आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। वाला सवाल आपका लिखा है यहाँ पे ए डी एक्स है, एक्स ए ई है, फिर you x B है और आर यू वाई है। ये आपका सी जी एल में पूछा हुआ सवाल है, तो इस सवाल का आंसर्स आप कमेंट बॉक्स में करोगे, बहुत ही बेहतरीन सवाल है। मैं देखता हूँ कितने लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करते हैं, ये बहुत बेहतरीन सवाल है क्योंकि मैंने बहुत सारा क्वेश्चंस आपको इस टाइप से कराया, तो फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से कॉमेंट बॉक्स में करना आप लोग, ठीक है। मैं देखता हूँ कितने लोगों का आंसर आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन का, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट वाले पे आते हैं। ये ए का कितना वन है, फिर आपका सेवन है, ये आपका बारह, तो यहाँ कितना प्लस सिक्स कर रहा है, सात और चार ग्यारह, पांच बारह, बारह चार सोलह होगा, सोलह का मतलब क्या होगा पी, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा पी, मतलब प्लस छह करेगा, प्लस पांच करेगा, प्लस चार करेगा, एक एक आपका घटा के प्लस वहां पे किया जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको वहां पे देखना पड़ेगा। तो ये था हमारा आज का सवाल और बड़ा ही बेहतरीन आपका सेशन रहा है। तो फटाफट से सारे लोग एक बार शेयर कर दीजिएगा। हम लोग मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वाले क्लास में, और कौन सा चैप्टर आपको पढ़ना है एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर कर दीजिएगा। वीडियो को शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।